Hi guys, welcome back to our channel Honours English. Today we are going to discuss a poem The First Tooth by Charles and Mary Lamb. जो चार्ल्स और मैरी लैम्ब है वे दोनों सिबलिंग्स हैं और उन्होंने यह जो पोइम है वो एक साथ में मिलकर लिखी है। इस पोइम में उन्होंने बताया है कि जो सिबलिंग्स होते हैं उनके बीच जलन की भावना होती है, क्योंकि जो छोटे बच्चे होते हैं फैमिली में उनको ज़्यादा प्यार दिया जाता है, लेकिन जो बड़े बच्चे होते हैं उनको मतलब उनको प्यार तो दिया जाता है लेकिन उनकी केयर नहीं की जाती इतनी जितनी छोटे बच्चों की की जाती है। इस पोइम में जो छोटा बच्चा है वो अभी बिल्कुल छोटा है, यानी कि एक या फिर दो साल का, उसके मुंह में सिर्फ एक ही दांत आया है और फैमिली के जो सारे मेंबर्स हैं वो उसके ऊपर ही ध्यान देते हैं। जो बड़ा बच्चा होता है वो क्या कर रहा है क्या नहीं, इसके ऊपर वो ध्यान नहीं देते। वो चाहते हैं कि जो छोटा बच्चा है वो एक छोटी सी स्माइल दे दे जिसे हम देखकर खुश हो जाएं, लेकिन जो बड़ा बच्चा होता है उसकी स्माइल को कोई नहीं देखता। तो इससे जो बड़ा बच्चा होता है वो जलने लगता है, वो सोचता है कि मेरी तो कोई केयर ही नहीं करता। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए पोएम को शुरू करते हैं। Through the house what busy joy, यानी कि हमारे घर में एक प्रकार का व्यस्त आनंद फैला हुआ है, यानी कि लोग अस्त व्यस्त हैं। Just because the infant boy, सिर्फ एक छोटे बच्चे की वजह से, यानी कि हमारे घर का पूरा जो माहौल है वो अस्त व्यस्त हो गया है एक छोटे बच्चे की वजह से। एक छोटा बच्चा जो कि एक डेढ़ या फिर दो साल का है, जिसके मुंह में सिर्फ एक छोटा सा दांत आया है। Has a tiny tooth to show, और उसके पास दिखाने के लिए एक बहुत ही छोटा सा दांत है। I have got a double row, लेकिन मेरे पास दिखाने के लिए मुंह में डबल रो है दांतों की। All as white and all as small, यानी कि सारे जो दांत हैं मेरे वो सफ़ेद है और सारे दांत छोटे छोटे हैं। फिर भी जो दूसरे फैमिली मेम्बर्स हैं वो उसके पीछे पड़े रहते हैं, उसकी स्माइल को वो चाहते हैं, मेरी स्माइल को कोई नहीं देखता। Yet no one cares for mine at all, फिर भी मेरी कोई केयर नहीं करता फैमिली में, यानी मेरे ऊपर कोई ध्यान नहीं देता। He can say but half a word, वो सिर्फ एक छोटा सा वर्ड बोल सकता है, यानी कि उसे एक वर्ड बोलने में भी इतनी कठिनाई होती है। Yet that single sound preferred, लेकिन उसके द्वारा बोली गई वो छोटी सी ध्वनि भी जो है वो घर वालों को बहुत ज़्यादा पसंद है और मेरी आवाज़ कोई सुनना ही नहीं चाहता। To all the words that I can say in the longest summer day, यानी कि मैं गर्मी के दिनों में भी पूरी तरह से पूरे दिन बोल सकता हूँ। गर्मी के जो दिन होते हैं वो ऑब्वियसली बड़े होते हैं और गर्मी में हम ज़्यादा बोल भी नहीं पाते, क्योंकि जो गर्मी होती है वो ऐसी होती है उसे मतलब इंसान को जल्दी सांस चढ़ जाता है, वो इतना ज़्यादा बोल नहीं सकता। लेकिन ये कह रहा है कि मैं पूरे दिन बोल सकता हूँ गर्मी के दिनों में भी। ही कैन नॉट वॉक, और वो चल नहीं सकता है। Yet if he put with mimic motion, और वो बहुत ही ज़्यादा मिमिक मोशन में चलता है, यानी कि वो जो मुझसे छोटा मेरा भाई है वो बिल्कुल ही धीरे धीरे चलता है।
Out his foot, और अपने पाँव पर वो मतलब बहुत ही ज़्यादा लड़खड़ा कर उसके जो पाँव हैं वो चलते हैं। As if he thought he were advancing, और ऐसा लग रहा है कि वो सोच रहा है कि वह उससे भी ज़्यादा बड़ा है या फिर उससे भी ज़्यादा आगे है। It is prized more than my best dancing, और उसकी जो ये चाल है वो मेरे डांस से भी कहीं ज़्यादा कीमती है। यानी कि मेरे घर के जो लोग हैं वो उसकी चाल को देखना पसंद करते हैं, ना कि मेरे डांस को। यानी कि वो लोग इस अवसर की ताक में रहते हैं कि कब वो चले और कब हम उसे देखें, लेकिन मेरे ऊपर कोई ध्यान नहीं देता। मैं हंसता भी ज़्यादा हूँ उससे, बोलता भी ज़्यादा हूँ उससे, और मैं वो तो सिर्फ चल ही नहीं पाता, लेकिन मैं डांस भी कर लेता हूँ, लेकिन मेरे डांस को कोई देखता ही नहीं है। तो इस तरह से दिखाया गया, जो यंगेस्ट चाइल्ड होते हैं उन्हें ज़्यादा प्यार दिया जाता है, जो एल्डेस्ट चाइल्ड होते हैं फैमिली के उन्हें ज़्यादा प्यार नहीं दिया जाता। ऐसा घर में जो बड़े बच्चे होते हैं उनको लगता है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। और एक बात, जो बच्चे होते हैं वो नासमझ होते हैं, इसीलिए वो जलन की भावना रखते हैं। उन्हें समझ में नहीं आता कि फैमिली मेम्बर्स इसे इतना प्यार क्यों दे रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आई होप पोइम आपको समझ में आई होगी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही करेंगे, बहुत जल्द मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ।